तो दोस्तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि दूसरी के थामनेल को आप कैसे अपने थामनेल में लगा सकते हैं तो दोस्तो चलिए मैं आप लोगों को बताता हूं कैसे करना है तो सबसे पहले आपको यूटूब पर जाना है अब जिस भी टूपिक पर वीडियो बनाएं उस टूपिक पर आपको सर्च कर लेना है जैसे कि मैं यहां सर्च करता हूँ अगर आप फनी वीडियो या कुछ भी वीडियो बनाते हैं तो उस टूपिक पर यूटूब पर सर्च कर लेना है सर्च कर लेने के बाद आपको यहां पर कुछ ऐसे आ जाएंगे फिर यहां से आपको थामनेल की वल दिखाए देंगे फिर यहां से आपको स्क्रीन सोट कर अगर इस थामनेल को अगर आप लगाना चाहते तो यहां से आपको सबसे बहुत स्क जाले जाना है तो मैं यहां पिक्सल लेफ से एडिट करता हूं तो चलिए पिक्सल लेफ ओपन करते हैं ओपन कर लेने के बाद यहां पर इमेज साइज कर लेना है यहां से कस्टम करके यूटुब थामनेल पर क्लिक कर लेना है क्लिक कर लेने के बाद यहां पर इस पलस वाले आइकन पर क्लिक करके प्रॉम गैलरी पर क्लिक करना है क्लिक कर लेने के बाद अभी जस्ट हमने एक स्क्रीम सोट किया उस वाले पोटो को सेलेक्ट कर लेना है कि सेलेक्ट कर लेने के बाद यहां से आपको 16 रिस्यू 9 वाले साइज को सेलेक्ट कर रहे हैं सेलेक्ट कर लेने के बाद इसको यहां से इस परकार सेट करके कि राइट करना है पर यहां से इसके साइज को बड़ा कर देना है तो इस परकार करने से हमारा थामनेल यहां से कोपी त्यार हो जाएगा तो चलिए यहां से सेव करते हैं एक्सपोर डाइमेंच वाले उप्सन पर किलिक करके यहां से कस्टम वाले उप्सन पर किलिक करके अल्ट्रा वाल अल्ट्रा पर करना है फिर यहां से सेव टू गैलरी कर देना है इस परकार हमारा थामनेल बन चुका है चलिए मैं देखाता हूं हमारा थामनेल कैसे बना है तो देख सकते हैं थामनेल सेम वेसे ही बन चुका है तो इस परकार आप दूसरे के थामनेल को यूटूब पर जा करके सबस्क्राइब ले लेना है उसके बद आपको पिक्स आपको वीडियो अगर अच्छे लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें